टीवी का सबसे पॉपुलर शो Taarak Mehta का ooltah chashmah बीते कुछ टाइम से अपनी कास्टिंग को लेकर चर्चा में बना हुआ है। एक के बाद एक कलाकार इस शो को छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। Taarak Mehta का किरदार निभाने वाले Shailesh Lodha ने भी इस शो को अलविदा कह दिया। हालांकि अब sachin shroff ने इस शो में शैलेश को रिप्लेस कर दिया है। इन सब के बीच अब Shailesh Lodha ने अपने इंस्टाग्राम पर एक क्रिप्टिक पोस्ट किया है। Shailesh Lodha जो भी पोस्ट करते हैं उसमें डायरेक्टली किसी का नाम नहीं लेते, पर लोगों का कहना है कि उनके ये पोस्ट शो के मेकर असित कुमार मोदी के लिए होते हैं। उन्होंने एक कविता लिखी है जिसकी शुरुआत ही व्यंग के साथ हुई है। उन्होंने अपनी पोस्ट में लिखा, मेरा ही चेहरा सबसे बड़ा हो, यार तुम कितने असुरक्षित और डरे हो, परिभाषा तक नहीं जानते ईमान की, इतनी बार अपना कहा बदलते हो, कीमत तो पता नहीं जुबान की, अगर तुम में आत्मा होती तो पूछता क्या कभी उसे टटोला था। वैसे एक सवाल जरूर है, आखिर बार तुमने सच कब बोला था। हैशटैग शैलेश की शैली। इस कैप्शन की सबसे मजेदार बात यह है कि Shailesh Lodha ने कुछ टाइम बाद ही अपनी इस कविता के कैप्शन को एडिट किया और इसमें आज के इंसान पर ये शब्द हटा दिए। Shailesh Lodha की इस पोस्ट पर लोगों ने काफी कमेंट्स किए। Shailesh Lodha ने ये पोस्ट तब किया जब शो में sachin shroff की कास्टिंग कंफर्म हुई। आपको नए Taarak Mehta कैसे लगे नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। Shailesh Lodha की इस पोस्ट के नीचे लोगों ने कमेंट किया, अब तो सच बता दो आपने ये शो क्यों छोड़ा, आप सच्चे होकर भी खामोश क्यों हो, सच कब बताओगे। तो इसका Shailesh Lodha ने रिप्लाई किया, जल्द ही बताऊंगा, तब तक इस कविता को फिर से पढ़ो। Shailesh Lodha जल्द ही शो छोड़ने की वजह शेयर करेंगे। सो या आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।